अगर अच्छा दिखना मायने रखता तो माता पार्वती भगवान शिव से कभी विवाह नहीं करती। अगर जाति मायने रखता तो भगवान श्री राम कभी केवड़ के साथ नदी पार नहीं करते।
दोस्तों आपने ऐसे बहुत लोगों को देखा होगा जो सिर्फ ai voice की मदद से अपना कंटेंट वीडियोस क्रिएट कर लेते हैं, जैसे इंस्टाग्राम रील्स, यूट्यूब शॉर्ट्स। अगर आप भी ai voice की मदद से अपने कंटेंट वीडियोस को क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप सिंपल सा कॉपी पेस्ट के थ्रू अपनी ai voice generate कर सकते हो और उस ai voice को आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीडियोस में यूज कर सकते हो। तो इस वीडियो में आपको साथ में ये भी बताने वाला हूँ कैसे आपको रील्स वीडियोस में उस ai voice को ऐड करना है, मतलब एडिटिंग भी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, वीडियो चली तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपसे सारे वीडियोस में यही बोलता हूँ, ये आपके भाई का चैनल है, आप थोड़ा सा भी सपोर्ट नहीं करते हो, वीडियो को देखकर चले जाते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो प्लीज़ यार थोड़ा सा सपोर्ट कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। तो चलते फोन के स्क्रीन पर देखते हैं कि हमें ai voice को कैसे जनरेट करना है और कैसे अपने रील्स वीडियो में ऐड करना है। बात कर लेते हैं सबसे पहले स्टेप का। तो आपको अपना कंटेंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले कुछ ट्वीट चाहिए, जैसे कृष्ण जी के जो ट्वीट्स होते हैं या मोटिवेशनल ट्वीट्स होते हैं या कॉम्पिटेटिव जो भी ट्वीट्स होते हैं, आपको क्रोम से डाउनलोड कर लेना है, जिसे हम ai voice में जनरेट करने वाले हैं। तो सिंपली आपको क्रोम पर जाना है और आपको जिस भी तरह की जो ट्वीट चाहिए सिंपली यहाँ पर आपको लिख कर सर्च कर देना है। तो मैंने यहाँ पर शायरी, जैसे शायरी रिलेटेड ट्वीट चाहिए तो यहाँ पर आपको इस तरह क्रोम में लिख कर सर्च कर देना। तो यहाँ पर आपको किसी भी लिंक पर चले जाना, मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया और यहाँ पर आपको जो भी ट्वीट्स अच्छी लगती है उसे कॉपी कर लेना। तो मुझे ये अच्छी लग रही है एग्जांपल के तौर पे, तो मैं इसे कॉपी कर लूँगा। सिंपल आपको कॉपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ये कॉपी हो जाएगा। उसके बाद हम चलेंगे एक ऐप में जहाँ पर इस ट्वीट्स को हम ai voice में जनरेट करेंगे। तो मैं उस ट्वीट्स को कॉपी करके बैक आ चुका हूँ। स्क्रीन पर आपको एक रेड कलर का ऐप देखने के लिए मिल रहा होगा, ai voice। आपको इसी ऐप को डाउनलोड कर लेना है। सिंपली ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। हो सकता है मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँ, जहाँ से आप आसानी से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों इस ऐप में आप फ्री में ai voice generate कर सकते हो, सिर्फ आपको कुछ ऐड ही देखना है। तो मैं इस ऐप को ओपन करूंगा तो ये ओपन हो चुका है। ऊपर वाले बॉक्स में आपको जो भी आपने ट्वीट्स कॉपी करके रखा है उसे यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना। तो मैं यहाँ पर ऐसे टैप करके रखूँगा और पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने उस ट्वीट्स को सॉरी पेस्ट कर दिया है। तो अब यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है वॉइस कैरेक्टर का, जहाँ पर मैंने इलोन मस्क को सिलेक्ट कर रखा है। जैसे ही आप यहाँ पर आप क्लिक करते हो, नीचे आपको चार तरह के और भी वॉइस देखने के लिए मिल जाएंगे। जो सबसे ये नीचे वाला है ये एक फीमेल वॉइस है। तो यहाँ पर आप चार तरह के जो वॉइस है आसानी से सिलेक्ट कर सकते हो। सिलेक्ट करने के बाद जैसे आप जनरेट पर क्लिक करते हो, जो आपकी जो भी आपकी ट्वीट्स होगी वो ai voice में जनरेट हो जाएगी। और ऊपर आपको दो ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि ये पचास पचास परसेंट वॉइस क्लियरिटी और इंटोनेशन। तो यहाँ पर इसे भी आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। अगर आप इसे इंक्रीज करते हो थोड़ा और भी लाउडनेस हो जाएगी आवाज़, और ये वॉइस क्लियरिटी आप करना चाहो तो थोड़ा सा और भी इसे इंक्रीज कर सकते हो। तो ये हमारी ai voice generate हो चुकी है। जैसे मैं प्ले जनरेट वॉइस पर क्लिक करूँगा, ये हमारी जो वॉइस है वो प्ले हो जाएगी। तो मैं प्ले करके सुन लेता हूँ और आपको भी सुना देता हूँ।
पैर पर लगने वाली चोट संभल कर चलना सिखाती है और मन को लगने वाली चोट समझदारी से जीना सिखाती है।
तो दोस्तों अभी आपने सुना हमारी ai voice कितनी अच्छी तरह से जनरेट हो चुकी है। अगर आपको इस ai voice को और भी इन्हेंस करना हो तो किसी भी वॉइस एडिटिंग ऐप में जाकर थोड़ी सी इसमें बेस या क्रिस्पी जो है क्रिएट कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं इसे सेव कैसे करना। नीचे आपको शेयर सेव वाला बटन देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हो एक्टिवेशन अकाउंट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको कुछ पेमेंट करने के लिए बोले जाते हैं। लेकिन हम तो फ्री में सेव करने वाले हैं, तो क्या करना आपको यहाँ से बैक जाना है। उसके बाद क्या करना आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करना है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने से पहले आपको एक छोटी सी सेटिंग करना है। वो क्या है, आपको सिंपली सेटिंग में जाना है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के नीचे आपको साउंड सोर्स वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ पर मैंने माइक सेलेक्ट कर रखा है। यहाँ पर आपको सिस्टम साउंड को सिलेक्ट करना है या सिस्टम माइक को सिलेक्ट करना है, क्योंकि अगर जब आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हो तो वो आपके सिस्टम से ही रिकॉर्ड होगा। तो ये क्या करना है आपको यहाँ पर इसे प्ले कर लेना है और फिर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करना है और ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू अपने गैलरी में सेव कर लेना है। फिर किसी भी वीडियो एडिटिंग ऐप में जाकर ये जो ऑडियो होगा उसे हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं फटाफट स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू अपने गैलरी में से सेव कर लेता हूँ। तो दोस्तों इस ऑडियो को अपने गैलरी में सेव करने के बाद आपको क्या करना है, जो भी आपने क्वीट्स ऊपर टाइप किया उसके रिलेटेड आपको इमेजेस डाउनलोड कर लेना है, जो कि ऊपर आप देख सकते हो, जो कि मैंने एक दो लाइन एक्स्ट्रा लिख दिया, सॉरी एक लाइन से रिक्ट्स कहते हैं। तो मैं जो भी ये मेरा क्वीट्स है उसके रिलेटेड जो इमेजेस है वो डाउनलोड कर लूँगा। तो सिंपली इमेजेस डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, आपको क्रोम पर जाना है। तो क्रोम पर आने के बाद आपको सर्च कर लेना पिकपैक्स डॉट कॉम, जो कि मैंने सर्च कर रखा है। स्क्रीन पर आपको सर्च ब्रैकेट भी देखने को मिल जाता है, जिस भी गॉड भगवान का आपको पिक्चर चाहिए सिंपली यहाँ पर आपको टाइप करके सर्च कर लेना है। लॉर्ड कृष्णा जो कि मैंने लिखकर सर्च किया, किया था, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कृष्ण जी के कुछ इमेजेस देखने को मिल जाएंगे। तो ये नहीं देखना है आपको, थोड़ा सा और भी नीचे तक स्लाइड करना है। यहाँ पर मैं एक इमेज पर क्लिक करूँगा, तो मैंने क्लिक कर दिया। जिस भी तरह के आपको इमेजेस चाहिए सिंपली यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। अगर इसे डाउनलोड करना है इसे टाइप करके रखिएगा, इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। और भी नीचे आपको बहुत सारे इमेजेस देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से सबसे पहले हम sorry choice resolution download this wallpaper, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। आपको जिस भी रेजुलेशन के वॉलपेपर चाहिए यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो नीचे आपको थोड़ा सा स्लाइड करना है, ऐसे स्लाइड करते हुए जाएंगे। एंड्रॉयड फ़ोन में जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है टेन एटी पी और नाइन्टी ट्वेंटी, तो इसी रेजुलेशन को डाउनलोड करना है। यहाँ से आप सिंपली स्क्रीन पर एक बार टैप करके यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, कॉपी इमेजेस पर क्लिक करके, या तो आप नीचे सिंपल सा डाउनलोड वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। थोड़ा सा हम नीचे और भी स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर हम देख लेंगे डाउनलोड वाला ऑप्शन कहाँ पर देखने के लिए मिलता है। तो ये ऊपर, सॉरी ऊपर ही है। डाउनलोड वॉलपेपर पर जैसे आप क्लिक करते हो ये जो भी वॉलपेपर आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो कुछ इस तरह आपको अपने क्यूट्स के सॉरी अपने क्वीट्स के ही हिसाब से इमेजेस को डाउनलोड कर लेना है। फिर हम चलते हैं कैपकट ऐप में, जहां पर हम अपने रील वीडियो को एडिट करेंगे।
तो दोस्तों अब मैं कैपकट ऐप को ओपन कर लूँगा। सामने आप देख सकते हो न्यू प्रोजेक्ट देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। जिस भी वीडियोस फोटोज़ पर आपको अपना कंटेंट क्रिएट करना होगा उसे यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर जो भी बारी बारी पिक्चर है सारे पिक्चर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये ऐसे आपको सिलेक्ट कर लेना है स्टेप बाय स्टेप। नीचे आपको ऐड वाले बटन पर क्लिक करना है, ये आपके स्क्रीन पर ऐड हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने कंटेंट का रेशियो सिलेक्ट करना है। रेशियो सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको नीचे थोड़ा सा स्लाइड करना है। सामने आपको रेशियो वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको अपने रील्स या शॉर्ट वीडियो का जो रेशियो सिलेक्ट करना है वो नाइन पॉइंट सिक्सटीन सिलेक्ट करना है, जो कि मैंने सिलेक्ट कर रखा है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक बात का आपको ध्यान देना है, आपको अपने क्वीट्स के हिसाब से ही पिक्चर ऐड करना है। जैसे आपकी क्वीट्स की एक लाइन होगी उसी हिसाब से जो फुटेज पिक्चर ऐड करना है, जो कि मैंने ऐसे तो सारे पिक्चर ऐड कर दिए बिना किसी अपने क्वीट्स के हिसाब से ही, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा अपने क्वीट्स के ही हिसाब से जो है पिक्चर ऐड करिएगा। तो मैं अपने क्वीट्स के हिसाब से पिक्चर ऐड कर लेता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने सारे पिक्चर को क्वीट्स के हिसाब से स्टेप बाय स्टेप प्लेस कर दिया। अब बारी आती है यहाँ पर ai voice ऐड करने का, जो भी आपने जनरेट करके अपने ऑडियो फाइल में रखा हुआ है उसे यहाँ पर ऐड करना है। तो उसे ऐड करने के लिए सिंपली आपको ऑडियो वाले आइकन पर क्लिक करना है। हम उस ऑडियो को वीडियो से एक्सट्रैक्ट करने वाले हैं, तो यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जिस भी वीडियो से आपको जो ऑडियो आपको अपने वीडियो में ऐड करना है उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। तो मुझे इस वीडियो का ऑडियो एक्सट्रैक्ट करना है, तो मैं इस पर टैप करूँगा, नीचे इंपोर्ट साउंड ओनली पर क्लिक कर दूंगा। ये क्लिक कर दिया, ये इंपोर्ट हो चुका है जो हमारी ऑडियो है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो हमारी ऑडियो है इंपोर्ट हो चुकी है। मैं आपको प्ले करके भी सुना देता हूँ।
श्री कृष्ण कहते हैं, अगर आप अच्छा कर्म करने में ध्यान रखते हैं तो आपको फल की चिंता नहीं करनी चाहिए।
तो दोस्तों अभी आपने इस ai voice को सुना। अब हम बात करते हैं अगले स्टेप का। अगले स्टेप में आपको क्या ध्यान देना है, जैसे ही आपकी ai voice की एक लाइन खत्म होती है उसके बाद आपके स्क्रीन पर दूसरा इमेज आ जाना चाहिए, जो कि ये आप स्क्रीन पर देख सकते हो। जैसे आपकी दूसरी लाइन एंड होती है तो तीसरा इमेज जो भी है आ जाना चाहिए स्क्रीन पर। इस अगर ऐसा होता है ना तो जो आपकी वीडियो है और भी अच्छी बन जाएगी। और यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान देना, जो भी आपने ai voice generate किया उस ai voice में बहुत सारा नॉइस है, उसे रिमूव करने के लिए क्या करना है, नीचे आपको साउंड कलेक्शन पर एक बार क्लिक करना है, जो कि मैंने क्लिक कर दिया है। नीचे थोड़ा सा स्लाइड करना, आपको रिड्यूस नॉइस वाला एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हो रिड्यूस नॉइस का एक बटन देखने के लिए मिल जाता है, इसे आपको इनेबल कर देना है। इसकी मदद से जो भी आपके ai voice में नॉइस होगी वो रिमूव हो जाएगी। अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करने वाले हैं। बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करने के बाद यहाँ पर जो भी ये हमारी फोटोज वीडियोस होगी, सॉरी ये फोटोज ही है, तो इसमें हम इफेक्ट ऐड करने वाले हैं, ट्रांजिशन ऐड करने वाले हैं। बैकग्राउंड म्यूजिक के हिसाब से ही यहाँ पर जो आपको इफेक्ट ऐड करना है। तो सबसे पहले आपको बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करने के लिए नीचे आपको साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। अगर आप किसी वीडियो से बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करना चाहते हो तो एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करना है। तो फिलहाल मैं ऑडियो फाइल से बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करने वाला हूँ, तो साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, फिर से फोल्डर वाले आइकन पर क्लिक करूँगा, साइड में आपको फ्रॉम डिवाइस वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। नीचे मैं थोड़ा सा स्लाइड करूंगा और मैंने एक बैकग्राउंड म्यूजिक है जो डाउनलोड करके रखा है उसे मैं यहाँ पर ऐड कर लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना, ये बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड हो चुका है। इसका जो वॉल्यूम लेवल है आपको 15 से 20 ही परसेंट रखना है, तो मैं इसे 15 से 20 परसेंट के बीच में रख लेता हूँ। साइन वाले बटन पर अब क्लिक कर देता हूँ। अब मैं इसे आपको प्ले करके दिखा देता हूँ, फिर हम अपने फुटेज में इफेक्ट ऐड करने वाले हैं।
श्री कृष्ण कहते हैं, अगर आप अच्छा कर्म करने में ध्यान रखते हैं तो आपको फल की चिंता नहीं करनी चाहिए।
तो दोस्तों यहाँ पर बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करने के बाद अब हम इन सारे पिक्चर में इफेक्ट ऐड करने वाले हैं। इफेक्ट ऐड करने के लिए नीचे आपको इफेक्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। साइड में आपको फोटो इफेक्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप मन चाहे कोई भी इफेक्ट ऐड कर सकते हो। तो यहाँ से मैं स्लाइड करते हुए एक अच्छा सा इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ, जो कि ये थ्री डी जूम प्रो है। तो इसे मैंने ऐड कर लिया, साइन वाले बटन पर क्लिक कर दिया। अब मैं इसे थोड़ा सा प्ले करके भी दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह हमारा जो इफेक्ट लग चुका है। तो बारी बारी आपको ऐसे ही जो भी आपके फुटेज है स्टेप बाय स्टेप सारे फुटेज में इफेक्ट ऐड कर देना है। तो मैं सारे फुटेज में इफेक्ट ऐसे ही ऐड कर लेता हूँ। फिर मैं इस पर क्लिक करूँगा, सॉरी फिर से मैं यहाँ पर जाऊँगा, फुटेज वाले ऑप्शन पर जाऊँगा और यहाँ से इस भी फुटेज पर इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने तीन पिक्चर ऐड कर रखे हैं, जो कि मैंने तीनों पिक्चर पर इफेक्ट लगा दिया। अब बारी आती है यहाँ पर ट्रांजिशन ऐड करने का। तो यहाँ पर आपको सेंटर में देख सकते हो जहाँ से हमारी दूसरे पिक्चर की स्टार्टिंग हो रही है, वहाँ पर आपको ट्रांजिशन आइकन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको बीच वाले आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं नीचे आपको बहुत सारे ट्रांजिशन देखने के लिए मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ से हम ब्लैक फेड वाला जो ट्रांजिशन है वो ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, ये ऐड हो चुका है। साइन वाले बटन पर क्लिक करूँगा, ये कुछ इस तरह देखने के लिए मिल जाता है। फिर हम दूसरे भी पिक्चर पर इसे ऐड कर लेंगे, फिर यहाँ से भी ऐसे आपको ऐड कर लेना। अगर आपका तीसरा पिक्चर भी होगा, सॉरी चौथा पांचवा, ऐसे ही आपको ऐड कर लेना। अब मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो पर टेक्स्ट कैप्शन कैसे लिखना है। नीचे आपको टेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो नीचे आपको ऐड टेक्स्ट ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। फिर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपने क्वीट्स का एक लाइन लिख लेना, पहला लाइन, जो कि मैं मेरा जो क्वीट्स में पहला लाइन है श्री कृष्ण कहते हैं, तो यहाँ पर मैं लिख लूँगा श्री कृष्ण कहते हैं। तो, तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया श्री कृष्ण कहते हैं। सबसे पहले हम इसका फॉन्ट चेंज करने वाले हैं। तो नीचे आपको फॉन्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना, नीचे आपको बहुत सारे फॉन्ट देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ से मैं एक अच्छा सा फॉन्ट सिलेक्ट कर लूँगा और नीचे ऐसे स्लाइड कर लूँगा, ऐसे आपको स्लाइड कर लेना है। मन चाहे यहाँ से आप कोई भी फॉन्ट सिलेक्ट कर सकते हो। मैं एग्जांपल के तौर पर ही एक फॉन्ट सिलेक्ट कर रखा हूँ। अब हम बात कर लेते हैं फॉन्ट के साइड में आपको स्टाइल वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो स्क्रीन पर आपको बहुत सारे कलर देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि आप मन चाहे कलर को सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन मैं आपसे यहाँ पर बोलना चाहूँगा आप शैडो को सिलेक्ट करो। यहाँ पर कैनवास के साइड में शैडो वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको ब्लैक सिलेक्ट करना है और इसे इंक्रीज डिक्रीज कर लेना, जो कि आप देख सकते हो जो आपका टेक्स्ट है वो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो यहाँ पर मैं अच्छे से इसे इंक्रीज डिक्रीज कर लेता हूँ, फिर साइन वाले बटन पर क्लिक कर दूंगा। तो ऐसे ही आपको अपने क्वीट्स को लाइन बाय लाइन लिख लेना है और अपने ए आई वॉइस से मैच कर लेना है। फिर आपको क्या करना है, ऐसे स्लाइड करते हुए जाना है और जो ये ब्लैक ट्रांजिशन है यहाँ पर जैसे ही आपका ये जो टेक्स्ट आएगा इसे थोड़ा सा इसे डिक्रीज कर देना है यहाँ पर, नहीं तो अगर आप इसके ऊपर कर दोगे तो ये ऐसे दिखेगा। तो इसे यहाँ पर हम थोड़ा सा डिक्रीज कर लेंगे। जैसे ये हमारा ब्लैक ट्रांजिशन स्टार्ट होता है तो ये रिमूव हो जाएगा। फिर यहाँ से आपको दूसरा लाइन लिखना है टेक्स्ट का, सॉरी क्विट्स का। तो यहाँ से हम दूसरा लाइन फिर से लिखना स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ से फिर से ऐड टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर अब आपको दूसरा लाइन लिख लेना है। अगर आपको अपने कैप्शन टेक्स्ट में एनिमेशन ऐड करना हो तो उसके लिए क्या करना है, नीचे आपको एक बार अपने टेक्स्ट पर क्लिक करना है। नीचे आपको एनिमेशन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर नीचे बहुत सारे एनिमेशन देखने के लिए मिल जाएंगे। मन चाहे एनिमेशन को ऐसे सिलेक्ट करना है, साइन वाले बटन पर क्लिक करना है, ये एनिमेशन जो है आपके टेक्स्ट में अप्लाई हो जाएगा। तो मैं इसे फाइनल कर लेता हूँ, मैं आपको फाइनल क्लिप दिखाता हूँ।
श्री कृष्ण कहते हैं, अगर आप अच्छा कर्म करने में ध्यान रखते हैं तो आपको फल की चिंता नहीं करनी चाहिए।
तो दोस्तों जैसे आपकी वीडियो बनकर तैयार हो जाए, ऊपर आपको टेन एटी वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आप क्लिक करके मन चाहे क्वालिटी में अपने वीडियो को सिलेक्ट कर सकते हो और सिंपली तीर वाले आइकन पर क्लिक करके अपने वीडियो को ईजिली एक्सपोर्ट कर सकते हो। फिर आप इस वीडियो को किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाकर अपलोड कर सकते हो। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और भी आपको ए आई वाई से रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो कमेंट कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।